एक नदी के किनारे दो पेड़ थे, उसे रास्ते से एक छोटी सी चिडिया गुजरी और पहले पेड़ से पूछा, बारिश होने वाला है, क्या मैं और मेरे बच्चे तुम्हारे टेहनी में घोंसला बना कर रह सकते हैं? लेकिन वो पेड़ ने मना कर दिया, चिडिया फिर द पेड़ को बहते हुए देखा तो कहां? जब तुमसे मैं और मेरे बच्चे शरण के लिए आई, तब तुमने मना कर दिया था, अब देखो, तुम्हारे उसी रूखी बरताव की सजा तुम्हें मिल रही है, जिसका उत्तर पेड़ ने मुस्कुराते हुए दिया, मैं जानत किसी के इंकार को हमेशा उनकी कठोरता न समझे, क्या पता उसके उसी इंकार से आपका भला हो, कौन किस परिस्थिती में हैं शायद हम नहीं समझ पाते हैं, इसलिए किसी के चरित्र और शैली उनके वर्तमान व्यभार से न तौले